बिस्मिल्लारोमारोहीम, Assalamualaikum friends, welcome to this InfoCam channel, आज के वीडियो में हम निशाललाह देखेंगे के, what are the components of android applications, ठीक है, and components से क्या मुरात है, definitely, इसमें हम डिसक्स करेंगे के building blocks, क्या चीज़ें होती हैं android apps के अंदर, then इसके बाद, अगर आप android app build करना चाहते हैं, तो कौन-कौन से components इसके लिए जरूरी होते हैं, और किन चीज़ें से मिलकर, एक android app बनती है, basically, मैं आपको बताब चुका हूँ, कि activities से मिलकर, multiple activities मिलकर, एक android application आती है, so, कुछ और चीज़ें हम डिसक्स करेंगे, एक app में, ये सारी चीज़ें हो भी सकती है, यान में से कुई एक चीज भी हो स सकती है, वो depend करती है, application की requirement पर, चीक है, तो, जहां ही हम पढ़ेंगे, कि जिस component की जरूत होती है, वो component हम इस app में use कर लेते हैं, जहां पर नहीं जरूत होती है, तो हम उसको रहने देते हैं, उस वेर भी app चल जाती है, तो, इस टाम में ये जितने भी components हैं, मैं आ रहरे रह चुक हूँ, ये components android manifest.xml के अंदर, इनको हम mention किया करेंगे, क्योंकि हमारे पास, let's say कि कितनी activities हैं, फर्स करें, activities one, activity two, three, four, इस तरह की हैं, तो, ये तमाम components जुकने भी हैं, android manifest.xml में declare होंगे, ये चीज़ आपके जेन में होनी चाहिए, चीक हो गया, basically हमरे पास, इस ट्रेंग चार components, मैंने mention किया है, ये important है, main है, इनके इलावा और भी हैं, लेकिन हम इन चार को discuss करते हैं, number one, जैसे ये सबसे पहले आपके सामने शो कर रहा हूं, activities हो गया, number two, services हो गया, and then content provider हो गया, तो ये चार main components है, एन किलावा और भी components हो सकते हैं, फिलाल हम ये चार discuss करते हैं, आएदा feature में शाला देखेंगे, कि इनके मतले कम applications होगारा भी program कर सकते हैं, कोशिच करेंगे कि को लेके चले और इसके साथ कुछ applications होगारा भी program करें, तो सबसे पहले discuss कर करते हैं, कि what is an activity, चीक है, activity क्या चीज़ है, basically an activity presents a single screen, already मैं आपको दिखा चुका था, कि एक single screen जिस तरह फर्स करें, android studio में मैं जहां पर चाहता हूं, तो यहां पर android manifest.xml के थूरू अब ये एक main activity है, यहां पर देखेंगे, एक single screen यहां पर शो हो रही है, अब यहां पर यहां पर यह देखें, यह single screen को शो कर रहा है, यह single screen है, तो basically यह activity है, चीक है, और इसी तरह एक application में आप multiple activities भी screen को शो कर सकते हैं, यह basically user interface प्रवाइड करता है, यूजर इंटरफेस दीए कि एक बंदा normally interact करता है screen से, तो उसी को basically user interface करते हैं, और जो application का user होता है, वो interact कर रहा होता है, अपनी activities के थूरू, मतलब इन के जरी components को touch कर रहता है, जिस तरह screen पर touch कर रहते है, mobile screen पर हम, मतलब कोई भी activity पर फार्म करता है, तो इसको component को हम एक activity कहते हैं, अब जब आप activity अपने tab में खोलते हैं, तो उसके साथ हमेशा दो files related होती है, आ लड़ी मैं पहले भी बताशकों, दोबारा यहां भ जावा की file होती है, और दूसरी जो XML की file होती है, चीक है, Java के file हमारे पास basically package है, Java के, app के अंदर ही, जैसे मैं यह दिखा रहा था कि, मैं, app के अंदर जाएं, manifest के अंदर जाएं, android manifest.xml, यह coding उसके layout की होगी, और sorry, उसके XML file हो जाएगी, जिसके अंदर हमारी application की settings और configuration हो रही होगी, अकर यहां पर मैं इसको click कर रहा हो, यह देखें, सारी coding के अंदर हुश्य हो रहा है, अलड़ी मैं इसको discuss कर चको हूँ, औ अब फर्स करें, मैं यहां पर इसको आपको दिखाता है, तो चलें, मैं यहां राट शोडी में आता हूँ, तो यह basically हमरे पास जावा का package हो रहा है, यहां पी देखें, package के अंदर main activity की class है, तो basically यह अगर यहां पर मैं इसके सामने चेक कर हूँ, main activity यह class है, जो कि extend कर रही ह है, app compare activity को, और इसकी super class जो है, वो है activity, तो basically हम इस class के अंदर ही functionality डिफाइन करेंगे, और अगर आप देखना चाहते हैं, तो layout इसके साथ साथ कौन सा जुड़ा हूँ है, तो इसके लिए यहां पर यहां पर देखें, activity के साथ main layout यह जुड़ा हूँ है, ठीक है, जिसमें, activity activity underscore main.xml हम आरड़ी देख चुके हैं, अप review में इसको यहां पर राइट सेटी पर देख भी सकते हैं, तो यहां पर activities related दो फाइल होती है, एक वोई सेम जावा की फाइल, and second XML की फाइल, XML फाइल में user interface होता है, और Java की फाइल में क्या होगा, जो button पर first करें, click करता है, उससे अगर आप काम लेना चाहते हैं, तो उसकी coding हम यहां main activity के अंदर जिस तरह already मैं शोग कर चुक हूँ, उसकी functionality को, उसकी business logic को यहां पर हम define किया करेंगे, तो subclass of activity, मतलब यह implement as a subclass of activity करती है, इसमें main activity होती है, और यह किसको inherit कर रही है, activity को, ठीक है, यह देखें, activity, यहां पर main activity की जो class है, तो उसे को inherit कर रही होती है, अच्छा activity के बाद और भी classes हैं, जिस तरह app compact, action bar activity की जो हो जाती है, तो latest जब आप बनाते हैं, तो आपको app compact activity ही मिलती है, लेकिन basically एक app compact भी subclass ही है, और activity की और फिर इस तरह app compact activity में कुछ और features भी होते हैं, मिसाल के तोर पे activity class में है, activity को हम इंशालला next lecture में बहुत detail के साथ चेक करेंगे, और इस से related program बनाने कोश्च करेंगे, और उसमें एक layout भी discuss करेंगे, ताक कि आपको इसकी functionality का अंदाजा हो जाए, किस तरह ही होता है, इंशालला इस सारी इसमें discuss करेंगे, activity के बाद हमारे पास जो second component होता है, वो आजाता है, services का, ठीक है, basically services किस में use होती है, normally यह background में run करती है, ठीक है, basically background में use होता है, to perform a long running programs, long running operations, अगर कि backend पे long running operations है, तो उसके लिए, लाजमी से बाद है, उसको ज़्यादा टाइम लगेगा, तो उसके लिए हम backend पे services को use करते हैं, for example, आप background में कोई music play करना चाहते हैं, किसी application के backend पे music play करना चाह रहे हैं, या उसके लिए आप को ऐसी services use करना चाह रहे हैं, कि जो long time, अच्छा, यह application के अंदर हो भी सकते हैं, और नहीं भी जरूरी भी नहीं है, कि आपके application के अंदर ही हो, यह application के बाएर in backend पे music play कर सकते हैं, या और इस तरगी कोई चलता रहता है, backend पे user interface जो वसी तरह चलता रहता है, कोई operation इसमें block नहीं होता, तो आप easily downloading कर सकेंगे, अब हम services को इस तरह implement करेंगे, कि इसको भी हम backend पे basically class बनाएंगे, सेम इसी तरह यह देखनें, अगर यहां पे my services की class बनाएंगे, उसके बाद implement करेंगे, extend करेंगे, या inherit करेंगे services से, तो यह अब भी हमर पास एक built-in class Android में, ठीक हो गया, इसको भी simple recording है, इसको भी discuss कर लेंगे, और फिर हम इसको extend करके, इसमें जो method होता है, उसको override करते होते हैं, फिर हम methods को simple implement करते होते हैं, यह भी simple है, इसको भी discuss कर लेंगे, ठीक है, उसको बाद next third number पर आ जाता है, broadcast receiver, broadcast receiver क्या होता है, यह basically मुख्रिप events को सुनता है, वो events जो system generate कर सकता है, और या पर आप उसमें अपनी customer, custom events भी generate कर सकते हैं, मिसाल के तौर पर हम इसके साथ broadcast receiver एक register करते हैं, लेट से आप चाहते हैं कि mobile को restart करें, यह on करें, तो उसमें start में कुछ action perform करें, ठीक है, तो उसमें आप क्या करेंगे, कि एक class बनाएंगे, same उसी तरह, उसको inherent करेंगे broadcast receiver से, इसके लिए आपको, same manifest के अंदर ही करना होगा, आप किस किसम का event बनाएंगे, कि किस किसम का event listen करना चाहते हैं, तो यह हमारे पास एक action boot completed का event है, हम उसको करना चाहते हैं, यह इसके लावाद time change का event भी कर सकते हैं, battery low का event भी कर सकते हैं, जो भी आपके पास मुक्तलिप किसम की events होते हैं, android system के अंदर आपको generate कर सकते हैं, सिंपल सी coding है, इसमें भी methods को override करेंगे, class के अंदर, broadcast receiver के अंदर जो एक method होता है, उसको override करेंगे, और definitely उसमें unreceived, मतलब उसको use करता है, unreceived करता है, यह भी इंशालला हम फीचर में detail से discuss करेंगे, लेकिन साथी क्वी prompt बना के, तो वो जड़ा एजली आपको महाँ पे जाँ जाँ जाँगे, इसके बाद हमारे पास मुक्तिरफ components हैं, इनको हम content providers करते हैं, ठीक है, फोर नमबर पे जो events आजाता है, यह basically क्या करता है, अगर आपके पास लेट से दो application है, और आप एक application का data, दूसरी application के अंदर देखना चाहते हैं, तो इसके लिए आप content provider use होगे, तो समझागे कि basically दो ये दो तीन apps के दरिमांद के निडिकेट करते हैं, और data को इंटरचेंज कर सकते हैं, इसे लिए, इसे लिए content provider सिंपल सी चीज़ है, इतने हम तॉप नहीं है, चौथा component तक content provider, चार components के लावा कुछ और components भी उसकते हैं, जैसा कि intent के बहुत है, हम इसको यूज़ करेंगे, फिर fragments होते हैं, फिर view होता है, फिर view groups होता है, यह सारी चीज़े हम जहां पर यह जरूत होगी तो वहां पर इन चीज़ों को भी discuss करेंगे, यह थी थोड़े से components, Android application के components के होते हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम इन चीज़ को लेके चलेंगे, और उनके साथ बगएदा कुछ exercise करेंगे, कुछ coding करके, कुछ applications बना के कोशिश करेंगे, वहां पर इन चाला को यह detail में समझ आनी है, अभी जो चीज़े हैं, जस्ट थोड़ी सी इनकी definition समझ लें, आपको बताईए, main android manifest के अंदर settings और configuration की जाती है, XML की फाइल पर ठीक है, तो वहां पर इसके साथ, same way मैं बता रहता है, activity अगर फर्स करेंगे करते हैं, तो इसके साथ दो फाइल होती है, Java की फाइल होती है, then XML की फाइल होती है, XML के अंदर उसका layout discuss करते हैं, और Java के अंदर business logic मतलब की functionality को हम code कर रहते हैं, तो same इसी तरह, जिस component को हम access कर रहते हैं, उस को पहले androidmanifest.xml के अंदर लाजमी mention करना होता है, ठीक है, तो simply coding है, next इंशाला हम इसको detail में देखेंगे, उमीद है कि आपको lecture पसंद रहा होगा, अपने दोस्तों से जरूर शेयर कीजिएगा, और अगर question है, तो जरूर comment में पुछें, मैं इंशाला अपनी तरफ से पूर झाला हम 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 झाल